हेलो, गुड मॉर्निंग, कैसे हो भाई, क्या सब कर रहे हो? सबसे पहले आपको ये Maths Approach पर वेलकम है और सभी भाइयों को बहुत बहुत नमस्ते। चलिए आज हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं, एक आपको नया टॉपिक Number System का ही एग्जाम में पूछा जाता है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन। इसका मतलब ये हुआ कि क्वेश्चन किस टाइप से पूछा जाता है। एक क्वेश्चन आपको हम दिखाते हैं, इसमें मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन जो है ये क्या करना पड़ता है, फाइंड करना पड़ता है। मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन ये आपको निकालना होता है, एन का वैल्यू मैक्सिमम। अगर मान के चलिए एक एग्जांपल के तौर पर लेते हैं, अगर हम 123 फैक्टोरियल में अगर हम डिवाइड कर लेते हैं, मान के चलिए 3 का पावर एन से, तो यहाँ पर आपको ये बताना है इस एन का जो है मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा। ठीक है गाइज, तो इस एन का मैक्सिमम वैल्यू को फाइंड करने के लिए आपको कंसेप्ट को जानना होगा। कुछ जीरो वाले जो कंसेप्ट हम पिछले वीडियो में पढ़े थे वही कंसेप्ट यहाँ पर लगने वाले हैं। इसमें क्या है, आप ये देखिए कि अगर आप नंबर ऑफ जीरो फाइंड कर रहे थे तो आप प्राइम नंबर को क्या किए थे, लिए थे, दो प्राइम नंबर का एक पेयर बनाए थे, ठीक है, एक दो का एक पाँच का, तब जाके आपको पेयर बना था। उसमें से आप ये काउंट किए थे कि जो कम बार आता है वह पेयर बनाएगा, वही क्या होगा, zero of number from last, माने अंतिम से जीरो की संख्या। हो सकता है एग्जामर आपको ऐसा क्वेश्चन डाल दे कि यहाँ पर नंबर ऑफ जीरो नहीं पूछ के ऐसा पूछ दे कि बताओ भाई कि एक से लेकर अगर तेईस माने एक सौ तेईस का फैक्टोरियल है तो इसमें नंबर जो ऑफ थ्री है वह कितना है। तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा है, तो हम फाइंड करेंगे कि इसमें नंबर ऑफ थ्री कितना है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। जिस प्रकार से आप नंबर ऑफ फाइव को फाइंड कर रहे थे उसी प्रकार से नंबर ऑफ थ्री को आपको फाइंड करना है। तो क्या करेंगे, एक सौ तेईस में एक फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है हमने पिछले क्लास में बता दिया है। तो इसमें क्या करेंगे, थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा डिवाइड करने से, तो ये हो जाएगा चार एक इकतालीस। फिर इसमें थ्री से डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा तेरह। आपको रिमाइंडर पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है, बहुत अच्छा से समझाएंगे, अच्छा से समझिए आप भी, है ना। और इसमें फिर तीन से डिवाइड करेंगे, तीन चौका बारह, फिर तीन से डिवाइड करेंगे तीन एकाम तीन, ये आपका आया गया क्या चीज़, भागफल, क्वोशेंट आ गया। सबको ऐड कर लीजिए, कितना हो गया, एक और तीन चार, चार आठ, आठ एक नौ हो गया। फिर कितना हो गया, चार एक पाँच उनसठ। इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक सौ तेईस फैक्टोरियल है, अगर हम तीन से डिवाइड करते हैं तो इसमें जो भी नंबर आया होगा उसमें तीन का पावर उनसठ, माने तीन जो है क्या उनसठ बार, 59 बार रिपीटेशन हुआ होगा। तो ये यहाँ पर n का जो मैक्सिमम वैल्यू अगर डिवाइड करना है तो अगर n का वैल्यू यहाँ पर 59 रख दे तो इससे ये क्या होगा, पूरा डिविजन हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें नंबर ऑफ n जो होगा मैक्सिमम नंबर कितना, मैक्सिमम नंबर कितना होगा, 59 होगा। समझ गए। तो इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इस तरह के क्वेश्चन को बिल्कुल अच्छा से करेंगे और देखेंगे। चलिए और देखते हैं इस पर आधारित पाँच छः क्वेश्चन टाइप बाय टाइप देखते हैं, उसमें भी क्या होता है। तो फैक्टोरियल बेस्ड में आपको बीच बीच में जो है प्राइम नंबर नहीं डाल के कुछ और डाल सकता है, तो क्या करते हैं, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये रहा, एक सौ सत्तावन फैक्टोरियल में आपको डिवाइड करना है 10 से, बताना है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन जो है ये क्या होगा। कुछ नहीं करना है, सेम चीज। देखिए अब यहाँ पर 10 जो है एक क्या है, प्राइम नंबर तो नहीं है। प्राइम नंबर क्या है, इसका जो हम फैक्टर करेंगे तो निकल के आएगा 2 और 5। तो हम ये देखेंगे कि 5 और 2 का पेयर बन के 10 बन रहा है, तो उसमें हम नंबर ऑफ 2 भी क्या फाइंड करेंगे और नंबर ऑफ क्या फाइंड करेंगे, 5 भी फाइंड करेंगे। तो इसमें नंबर ऑफ 5 जो अगर फाइंड करते हैं तो क्या होता है, तो एक सौ सत्तावन में फैक्टोरियल में अगर आप 5 से डिवाइड करते हैं तो 5 तिया पंद्रह, पाँच एकन पाँच, पाँच से डिवाइड करेंगे छः, पाँच से करेंगे एक, कितना आ गया सैंतीस, एक अड़तीस आ गया। कितना आ गया, अड़तीस आ गया। लेकिन इसमें नंबर ऑफ 2 जो फाइंड करेंगे, देखिए एक सौ सत्तावन में नंबर ऑफ क्या करेंगे, 2 फाइंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात दूना चौदह और आठ दूना सोलह, फिर कितना हो जाएगा 3 और 9, फिर 2 से डिवाइड करो भाई कितना हो जाएगा उन्नीस दूनी अड़तीस, फिर कितना हो जाएगा 9, फिर कितना हो जाएगा 4, फिर कितना हो जाएगा 2 और फिर कितना हो जाएगा 1। सबको ऐड करेंगे तो इस 38 से ये वैल्यू देखो यहीं पर दिखा रहा है कि ज़्यादा आने वाला है, तो हमको ऐड करना ही नहीं है क्योंकि ये पेयर बनाएगा, क्योंकि हमको 5 और 2 का पेयर चाहिए, तो 5 2 का पेयर चाहिए। तो अगर 5 38 बार आ रहा है, 38 बार आ रहा है, तो 2 भी 38 बार लेंगे तो पेयर बन जाएगा। तो इस यही काम करते हैं, ठीक है। तो 38 बार पेयर बनेगा, इसका मतलब ये है कि 2 का पावर 38 और 5 का पावर 38 होगा, तो यहाँ पर n का मैक्सिमम वैल्यू 10 के पावर 38 तो ले सकते हैं, तो यही है। तो यहाँ पर n का जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वह कितना होगा, 38 होगा। कुछ नहीं करना था क्वेश्चन में, समझ गए। चलिए ठीक है, चलते हैं फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए गाइज फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, एक सौ सतासी के फैक्टोरियल है, इसमें आपको 15 के पावर n से डिवाइड करना है और बताना है maximum value of n, n का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा आपको ये बताना है।
है ना। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाता है एग्जाम लेवल में। हो सकता है अभी आपका जो एनटीपीसी का एग्जाम चल रहा है तो इसमें इस टाइप का क्वेश्चन जो है पूछ लिया जाए, तो आपको जो है ये सिर्फ एक ही कंसेप्ट लेके नहीं चलना है कि भाई चलो number of zero from last से पढ़ लिए, अब हो सकता है इसी पर बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा। लेकिन आपको ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट्स हो जाते हैं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन, ये बहुत बहुत छोटे क्वेश्चन हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट्स होते हैं। तो चलिए चलते हैं, इसमें कैसे फाइंड करेंगे। देखिए अगर इसमें हम ये देखेंगे कि एक सौ सतासी है तो फैक्टोरियल, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यही ना हुआ कि एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने, इसको कहाँ तक लिखना है, एक सौ सतासी तक लिखना है। उसमें हम पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो इसमें हम ये चेक करेंगे भाई पंद्रह का इसमें कितना पेयर आ रहा है। इसमें पंद्रह का जितना पेयर आएगा तो n का मैक्सिमम वैल्यू यही हो जाएगा। अगर मान के चलो इसमें पंद्रह पाँच बार आ रहा है, अगर n का वैल्यू यहाँ से पाँच रख देंगे तो ये क्या हो जाएगा, डिविजुअल हो जाएगा पूरा का पूरा। तो हम मैक्सिमम नंबर ऑफ जो क्या करेंगे, n करेंगे, वो आराम से ले सकते हैं, तो वही कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर कंडीशन है, कंडीशन क्या है भाई कि पंद्रह जो है आपको एक प्राइम नंबर नहीं है। हम हमेशा प्राइम नंबर को खोजते हैं, तो प्राइम नंबर नहीं है तो प्राइम नंबर खोजिए। तो प्राइम नंबर के लिए क्या करेंगे, उसको हम फैक्टर कर लेंगे दो में, तो एक हो जाएगा तीन और ये पाँच, ये किसका फैक्टर है, तीन और पाँच का। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें जितना बार तीन आएगा, अगर उतना बार ही फाइव आ जाए तो पेयर बन जाएगा, अब पंद्रह बना लेगा, तो n का वैल्यू यहीं से हम फाइंड कर लेंगे। चलिए देखिए क्या करते हैं। एक सौ सतासी में आप अच्छी तरह से जानते हैं, अगर देखेंगे तो आप ये दोनों फाइंड नहीं भी कर सकते, इसमें से एक ही फाइंड करेंगे मालूम चल जाएगा। क्योंकि देखिए तीन जो है ये हर तीसरे पैलेस पर रिपीट होगा। अगर तीन यहाँ है तो फिर तीन आपको यहाँ छः में भी मिलेगा, थ्री आपको नाइन में भी मिलेगा। लेकिन अगर पाँच का बात किया जाए तो पाँच सिर्फ आपको हर पाँचवें स्थान पर मिलेगा। तो फिर तीन तो फाइंड करना हमारे लिए समय का क्या है, बर्बादी है, वक्त की क्या है, वेस्टेज है। तो आप तीन को नहीं फाइंड करके आप फाइव ही फाइंड कर लीजिए। तो एक सौ सतासी में अगर पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, तीन पाँच सत्ते पैंतीस, सैंतीस हो गया। पाँच से भाग करेंगे, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच से भाग करेंगे एक, तो कितना हो गया, सात सात चौदह पैंतालीस हो गया। कितना हो गया, पैंतालीस। तो अगर नंबर ऑफ फाइव जो है या कितना आया, पैंतालीस, तो ये पैंतालीस तीन से भी लेंगे तो मान इसका मतलब ये हुआ कि पैंतालीस जो है, सॉरी पाँच जो है ये पैंतालीस बार आ रहा है, और तीन दो इससे अधिक बार आएगा तो तीन भी पैंतालीस लेगा। ये दोनों मिला के एक पंद्रह का पावर क्या कर लेंगे, एन कर लेंगे, पैंतालीस। ये समझे ना। देखिए ए का पावर क्या होता है एम, और गुने बी का पावर क्या होता है, अगर एम बेस अलग है, पावर दोनों का सेम है, तो तो क्या हो जाएगा, तो उसको हम लिख सकते हैं ए बी का पावर एम। बात समझ गए? तो ये दोनों साथ आप एक ही साथ याद रखेंगे, बेस अलग हो पावर सेम हो, दोनों को एक ही बेस मल्टीप्लाई करके पावर चढ़ा लेते हैं। तो वही काम किया यहाँ पर, बात समझ गए। अब देखिए तो यहाँ पर एन का मैक्सिमम वैल्यू कितना आ गया, 45। कितना आ गया, 45। यही हुआ आपके क्वेश्चन का आंसर, समझ गए। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पे। क्या है क्वेश्चन, 123 फैक्टोरियल में आपको डिवाइड लगाना है 12 के पावर एन से। तो आपको यहाँ से नंबर ऑफ क्या एन फाइंड करना है कि एन का मैक्सिमम वैल्यू जो है ये कितना बन के आएगा। कीजिए खुद से क्वेश्चन, वीडियो को पॉज कीजिए, बनाने का प्रयास कीजिए, आंसर को कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, फिर देखिए हम बनाते हैं आपका जो है आंसर मैच होता है कि नहीं होता है। चलिए करते हैं। सबसे पहले ये देखिए कि यहाँ पर अगर 123 है तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, हमको सिर्फ ध्यान देना है, इस पर कंसंट्रेशन बनाना है। 12 का अगर हम क्या करेंगे, प्राइम हमका चाहिए, लेकिन 12 जो है यहाँ पे कोई प्राइम नंबर नहीं है, है ना, एक अभाज्य संख्या नहीं है। तो एक अभाज्य संख्या नहीं है तो पहले उसको एक फैक्टर करेंगे इस तौर पर, इसमें से अभाज्य संख्या निकल के आए। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो गुने दो गुने क्या तीन। तो इसमें दो अभाज्य संख्या हो गया, एक हो गया दो, एक क्या हो गया थ्री। तो अगर इसमें से हम देखेंगे, अगर ये 123 है तो ये एक गुने दो गुने तीन गुने चार गुने पाँच गुने डैश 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 गुने 123 ऐसे लिख सकते हैं। तो हम ये फाइंड करेंगे कि इसमें से नम देखिए, जबकि 12 बनेगा कैसे, तो 12 एक्चुअल में बनेगा चार गुने तीन से। तो हमको तो ये खोजना है कि चार इसमें कितना बार आ रहा है और थ्री कितना बार आ रहा है, दोनों का पेयर बना के क्या बन जाएगा, ट्वेल्व, बारह बन जाएगा, और वहीं से maximum value of n find हो जाएगा। तो वही काम करना है। लेकिन यहाँ पर चार जो है एक प्राइम नंबर नहीं है, इसीलिए इसको भी हम तोड़ दिए, हम क्या ले लिए यहाँ से दो। तो इसमें से हम फाइंड करेंगे नंबर ऑफ टू, इसमें से फाइंड करेंगे नंबर ऑफ थ्री, समझ रहे हैं। तो फाइंड कीजिए, तो 123 में आप थ्री से डिवाइड करते हैं तो तीन चौका बारह। ऐसे भी आप जानते हैं कि नंबर ऑफ टू जो है हर दूसरे पैलेस पर क्या होगा, रिपीट होगा हर दूसरे पैलेस पर, लेकिन नंबर ऑफ थ्री जो है हर तीसरे पैलेस पर रिपीट होगा। तो आपको नंबर ऑफ टू तो क्या करना है, फाइंड करना ही नहीं है, जो नंबर ऑफ थ्री होगा वही आपका क्या हो जाएगा आंसर। लेकिन यहाँ पर देखिए क्या कंडीशन अप्लाई होता है, तो तीन चौका कितना हो गया बारह, फिर हो गया एक, फिर तीन से भाग करेंगे तेरह, थ्री थ्री से भाग करेंगे फोर, थ्री से भाग करेंगे वन, कितना हो गया भाई, तो एक चार पाँच तीन आठ एक नौ, नौ और चार एक पाँच, कितना हो गया आपको यहाँ से फिफ्टी नाइन आ गया। ठीक से समझिएगा ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना। इसके बाद ये देखिए यहाँ से हम फाइंड करेंगे number of two, number of two find कीजिए तो एक सौ तेईस में नंबर ऑफ टू फाइंड करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः दूना बारह, दो एक दो, फिर से भाग दो से भाग करेंगे तीस, दो से भाग करेंगे पंद्रह, दो से भाग करेंगे सात, दो से भाग करेंगे तीन, दो से भाग करेंगे एक। ठीक है, जोड़िए एक पाँच छः सात तेरह और तेरह और चार सत्रह, सत्रह का सात हासिल एक, सात और तीन दस, एक ग्यारह, कितना हो गया ग्यारह। ठीक है, अब यहाँ पर समझिए बात क्या है, इस सही हम जोड़े हैं ना, ठीक है। अब यहाँ पर समझो, लेकिन हमको दो नहीं चाहिए, हमको बारह को लाने के लिए हमको चार चाहिए। तो इस इसका मतलब ये हुआ, हम इसको यहाँ पर लिखते हैं कि दो का पावर एक सौ सत्रह और इसमें आ गया तीन का पावर कितना उनसठ, थ्री का पावर कितना आ गया फिफ्टी नाइन। लेकिन हमको चाहिए बारह लाना है तो इसको बनाएंगे चार, तो इसको चार बनाएंगे तो क्या लिखेंगे दो का पावर दो, इसका पावर क्या लिख लेंगे ये फिफ्टी एट। ठीक है, एक दो बच जाएगा। बात समझ रहे हैं। अंठावन दूना एक सौ सोलह, यहाँ पर एक सत्रह है, माने क्या दो जो है एक सौ सत्रह बार आया है, यहाँ पर एक सौ सोलह बार हो गया, पावर का पावर गुना होता है तो एक तो मेरे पास बच गया। ठीक है, एक दो मेरे पास क्या हो गया बच गया है। अब एक हो गया आपको माने क्या तीन का पावर उनसठ, अब उसको फाइंड करेंगे तो चार का पावर अंठावन और इसमें से लेंगे तो तीन का पावर अंठावन लेते हैं तो तीन का पावर एक और दो का पावर एक बच गया। लेकिन ये पेयर मिला के जो है आपको क्या करेगा बारह बना लेगा। देखिए दोनों का पावर सेम है, बेस अलग है, तो इसको एक बेस को मल्टीप्लाई कर लेंगे और इसको क्या लिख सकते हैं पावर अंठावन। हमको यही लाना था गाइज, ये आ गया। तो एन का मैक्सिमम वैल्यू निकल कितना आ गया तो फिफ्टी एट। समझे, ये बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। आपको हो सकता है अगर अभी एनटीपीसी वगैरह सब या कोई भी एग्जाम स्टेट स्टेट जो एग्जाम होता है, क्योंकि आप अगर देखते हो तो पीसीएस जो एग्जाम होता है इसमें से दस बारह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसमें इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको तो इस तरह टाइप का क्वेश्चन तो बिल्कुल करना ही चाहिए, है ना। और इस पर एक दो प्रैक्टिस करके ही जाइए एग्जाम में, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ गए हैं। ये क्वेश्चन अलग टाइप से क्वेश्चन है, इसमें आपको मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एन पर हम जितने भी सारे बेस्ट क्वेश्चन थे हमने सारा क्वेश्चन को निपटा डाला है। और फिर आप देखिए एक फैक्टोरियल बेस्ड क्वेश्चन, देखिए ये पावर जो है चार है, पाँच का पावर कितना है, चार है, और इसका फैक्टोरियल जो है दिया गया है। आपको फाइंड करना है कि इसमें नंबर ऑफ जीरो जो होगा अंत से कितना होगा। Number of zero, number of zero from last, आपको ये फाइंड करना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हो सकता है कि ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाए, है ना, इसीलिए हमने इस क्वेश्चन को फिर से इंक्लूड किया है। चलिए इस दोनों क्वेश्चन, इस ये क्वेश्चन हम बताते हैं, ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है। देखिए कैसे फाइंड करेंगे, पहले इसका बेसिक से देखिए। अगर बेसिक से इस क्वेश्चन को बनाएंगे तो क्या करेंगे, पाँच का पावर चार है तो पाँच को कितना बार लिखेंगे, चार बार, और यहाँ पर फैक्टोरियल है तो फैक्टोरियल सभी को गुना कीजिए, पचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस। अब ये तो आप पढ़े हैं, पढ़े हैं ना, तो ये कितना हो जाएगा, इसमें पाँच से भाग करेंगे तो क्या होगा, एक सौ पच्चीस, पाँच से भाग करेंगे कितना हो जाएगा पच्चीस, पाँच से भाग करेंगे और फिर एक, तो कितना होगा डेढ़ सौ, एक सौ छप्पन। कितना आ गया आंसर, एक सौ छप्पन। अब आप सोचिए यहाँ पर इसका पावर बहुत छोटा पावर था, दो तीन चार मैक्सिमम पाँच तक कर सकते हैं, छः तक कर सकते हैं आज, लेकिन यहाँ पर अगर पंद्रह का पावर एक सौ उनतीस दे देता तब क्या करते, क्या इसी तरह से बनाते? नहीं, तो इसके लिए एक अलग से फिर इसको प्रयास करते हैं। ये तो पूरा बेसिक से बनाए थे, है ना, आपको बताए थे, याद रखिएगा। आंसर कितना आया, एक सौ छप्पन। इसको साफ कर देते हैं तो देखिए नीचे अगर ये पाँच का पावर चार है और ये फैक्टोरियल में है तो उसको तुम ऐसे लिख सकते हैं, पाँच का पावर चार, पाँच का पावर तीन, पाँच का पावर दो, पाँच का पावर एक, और ये हो गया यहाँ से फैक्टोरियल लिख सकते हैं। इसमें देखिए पाँच जो है ये यहाँ से आएगा कितना बार, चार बार, प्लस यहाँ से कितना बार आ जाएगा पाँच, तीन बार, यहाँ से पाँच कितना बार आ जाएगा दो बार, और यहाँ से पाँच कितना बार आ जाएगा एक पाँच यहाँ से आ जाएगा। यहाँ पर सिर्फ नंबर ऑफ फाइव को हम काउंट कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, बात समझ रहे हैं। और ये हो गया आपका, देखिए अब इस चीज़ को देखिएगा तो ये फैक्टोरियल अब यहाँ से हट चुका है क्योंकि हम नंबर ऑफ फाइव हम फाइंड कर चुके हैं। अब हमको निकालना है यहाँ से क्या, number of zero from last. अब देखिए क्या करते हैं, अगर आप देखेंगे गौर से, ये देखिए बढ़ रहा है, ये क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। यहाँ पर चार पाँच था, यहाँ पर तीन पाँच है, यहाँ पर दो पाँच है, यहाँ पर पाँच की संख्या एक हो गई। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर आप यहाँ से गौर से देखिएगा तो ये जो है बढ़ रहा है एक जीपी में, किसमें बढ़ रहा है, जीपी का ये फॉर्म बन गया है। जीपी जानते हैं आपको, हम एपी और जीपी जो है एक अलग क्लास लेंगे इसका डिटेल से। अभी आप इतना जानिए कि देखिए एपी जो होता है, एपी में क्या होता है, अगर ये दो है तो दो चार छः आठ, या फिर पाँच है तो पंद्रह, फिर दस बढ़ा है तो फिर से दस बढ़ा दीजिए पच्चीस, फिर से दस बढ़ाइए कितना पैंतीस। तो ये एक एपी का फॉर्म हुआ। लेकिन जीपी का अगर फॉर्म बोले तो अगर ये चार है, अगर इसका दुगना आठ तो फिर इसका दुगना कितना सोलह, फिर इसका दुगना कितना तो बत्तीस। ये एक जो हो गया ये जीपी का फॉर्म हो गया।
तो इसमें जो डिफरेंस निकालते हैं डी से, इसमें जो डिफरेंस निकालते हैं आर से, ठीक है। तो यही हम कह रहे हैं। यहाँ पर डिफरेंस देखिए कितना कितना का है, तो हर में अलग अलग डिफरेंस है, एक क्रमागत डिफरेंस है, तो इसको आर से फाइंड करेंगे। अब यहाँ पर नंबर ऑफ जीरो फाइंड करने के लिए हमको चाहिए क्या चीज़, इसको सबसे पहले एस एन निकाल लेते हैं। तो एस एन बराबर क्या होता है फार्मूला याद रखना पड़ेगा, ए इंटू आर का पावर एन माइनस वन, अब बट्टा ये क्या हो जाएगा आर माइनस वन। अब देखिए ए का वैल्यू कितना है, तो यहाँ से लेंगे, यहाँ सब ये वैल्यू सबसे छोटा है तो ये यहाँ से लेंगे, है ना, तो एक हो जाएगा। और इसमें आर का पावर एन, तो आर कितना कितना का डिफरेंस है, तो फाइव फाइव का डिफरेंस अगर देखेंगे, है ना, एक पंचे पाँच, और एन का मान कितना है चार, अब माइनस वन, तो माइनस वन, अब बट्टा ये आर का वैल्यू कितना है पाँच माइनस वन, इसको तोड़िए तो ये आ जाएगा पाँच का पावर चार, पाँच का पावर चार कितना होता है, देखिए आपको बता रहे हैं, पाँच का पावर चार कितना होता है छः सौ पच्चीस में से एक घटा देंगे बटा चार, तो ये कितना आ जाएगा छः सौ चौबीस में चार से भाग करेंगे, फिर से देखिए भाग कीजिए, चार एकन चार, चार पंचे बीस, चार छः चौबीस, यहाँ से भी तो एक सौ छप्पन ही आया। तो ये दोनों जो है आंसर मैच कर रहा है, तो माने आपको बड़े बड़े क्वेश्चन पर ये मेथड अप्लाई करना है, बात समझ रहे हैं। अब चलिए इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ये क्वेश्चन भी हम सोल्व कर देते हैं, कैसे होगा देखिए इस क्वेश्चन में देखिए कैसे करना है, कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट देखिए पाँच का पावर दस प्लस पाँच का पावर नाइन प्लस पाँच का power eight dash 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 one, इस फॉर्म में लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना जी। अब यहाँ पर देखिए इसमें लगाएंगे एस एन, तो एस एन बराबर क्या हो जाएगा ए इंटू आर का पावर एन माइनस वन बटा क्या हो जाएगा आर माइनस वन। तो ए का वैल्यू कितना है वन, एन कितना है यहाँ पर दस, और ए है आपको आर है पाँच, ये कितना हो गया दस माइनस वन, अब बाय आर कितना है तो पाँच और माइनस वन, इसको कर लीजिए पाँच का पावर दस माइनस वन और बटा चार। आपको एग्जाम में इसी टाइप का ऑप्शन मिलेगा। तो इसी यही मेरा क्या हो गया आंसर। इसको अब तोड़ना नहीं है, पाँच का पावर दस कितना बार गुना करेंगे, बहुत लंबा गुना हो जाएगा, तो उसको अब तोड़ना नहीं है। यही क्या हुआ आपका आंसर हुआ। बात समझ गए। तो चलिए ये आखिरी क्वेश्चन था आज के लिए, फिर मिलते हैं आपको एक नए चैप्टर के साथ। आपको अब पढ़ाएंगे Number System में ही रिमाइंडर, क्या पढ़ाएंगे शेषफल। शेषफल जो है यह बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Number of zero from last आपको सारा खत्म हो गया, सारा कंसेप्ट हमने बताया। आपको कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में आप टाइप कीजिए, और देखिए वीडियो को शेयर कीजिए। सब्सक्राइब नहीं है, नए व्यूअर हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो चलिए जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।